तो दोस्तों आज की इस video में हम एक rechargeable emergency light बनाने वाले हैं, जो आप देख सकते हैं। अगर ये आपके घर में लाइट ना भी रहे तो ये चार्ज होगा, क्योंकि इसमें एक solar panel का यूज़ किया गया है। ये छोटी सी solar panel आपको पाँच से छः वोल्ट तक दे सकता है, ठीक है। जो 3.7 वोल्ट की बैटरी चार्ज होने के लिए काफ़ी है, ठीक है। एक इसमें देखिए, देख सकते हैं एक चार्जिंग जैक भी लगा हुआ है, जो आपको मोबाइल से ये चार्ज कर सकते हैं। और एक Led है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें जो Led लगा हुआ है, जो आपको ये डबल मजा देगा, ठीक है। ये नाइट lamp का भी काम करता है, आप देख सकते हैं। इसमें डबल स्विच का इसीलिए यूज़ किया गया, यहाँ पर एक स्विच, यहाँ पर एक स्विच इसीलिए यूज़ किया गया क्योंकि इसमें एक नाइट lamp का भी और एक देख सकते हैं लाइट का भी, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन रोशनी है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए इस video में और देखते रहिए कैसे बनाना है। तो यहाँ पर मैंने एक स्क्वायर बोर्ड ले लिया है, ठीक है। ये प्लास्टिक का बोर्ड है, आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएगा। यहाँ पर मैं एक स्विच का और एक Led जो है उसे मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ ऊपर कवर में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं एक T P four zero five six ये विथ प्रोटेक्शन, ठीक है, ये चार्जिंग प्रोटेक्शन है, यह बैटरी को कुछ नहीं ओवर चार्ज नहीं होने देता है, ठीक है। ये यूज़ करने वाला हूँ। ये आप Led यहाँ पर देख सकते हैं, ये फोर वोल्ट की है। यहाँ पर दो चीज़ हम इसमें कर सकते हैं, एक जो नाइट lamp का यूज़ कर सकते हैं और एक में होल लाइट जो ब्राइटनेस फुल ब्राइटनेस के साथ। तो यहाँ पर मैं एक solar का यूज़ कर रहा हूँ जो चार से छः वोल्ट तक आपको आसानी से दे देगा, ठीक है। ये एक लिथियम की बैटरी चार्ज होने के लिए काफ़ी है, three point seven four three point seven volt की बैटरी चार्ज होने के लिए काफ़ी है। और यहाँ पर मैं एक टू वे स्विच का यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये जो नाइट lamp जो देख सकते हैं यहाँ पर नाइट lamp और फुल एक ही Led में दो फंक्शन करवाना है, इसीलिए मैं इसे टू वे स्विच का यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ मैं लिथियम पॉलीमर का बैटरी ले रहा हूँ, ठीक है। ये मेरा बारह सौ एम एच का है, ठीक है। आप इसे बढ़ा भी सकते हैं, तो आप पहले में इसे एम एच बढ़ा के इसमें ज़्यादा देर तक आप इसे जला सकते हैं। और यहाँ पर मैं एक बोर्ड ले लेता हूँ, उस बोर्ड को यहाँ पर मैं एक स्विच लगाऊंगा, इसे कटिंग करने वाला हूँ। और मैं इसे यहाँ पर एक चार्जिंग सॉकेट जैक है जो इसे मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ। फिर ये मेरा रेडी हो चुका है। अब मैं यहाँ पर स्विच को लगाने वाला हूँ और यहाँ पर दोनों साइड में हम स्क्रू को कस दिए हैं।
इस एलईडी प्लेट को यहाँ पर दो होल कर देंगे और इसके बाद यहाँ पर हम नट से इसको कस देंगे। और यहाँ पर मैं सोलर प्लेट को आपको चेक करके दिखाता हूँ कि यह मेरा कितना से कितना वोल्ट तक दे रहा है, ठीक है। यहाँ पर धूप नहीं है, यहाँ पर धूप नहीं है तो यहाँ पर मेरा सोलर तो देख सकते हैं कितना मेरा वोल्ट दे रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2.62 वोल्ट तक आपको यहाँ पर दे रहा है। तो खिड़की के उस पार मेरा धूप है, तभी फिर देखिए देख सकते हैं यह कितना वोल्ट धीरे धीरे बढ़ते हुए 3.3 से बढ़ के 4 के अप्रोक्स पहुँच चुका है, ठीक है। तो धूप में ले जाने से यह अपने आप और भी वोल्टेज बढ़ेगा। तो यहाँ पर मैं इस सोलर को सेट करने वाला हूँ। यहाँ पर मैं एक चार्जिंग सॉकेट को यहाँ पर लगा लेता हूँ और यहाँ एलईडी स्ट्रिप को यहाँ पर मैं लगा दूंगा, नट से कस दूंगा। देख सकते हैं आप यहाँ पर मैंने एलईडी स्ट्रिप को कस दिया, ये हिल डुल एकदम टाइटली है। इसके बाद मैं कनेक्शन करने वाला हूँ। जो टू वे स्विच है वहाँ से मैं दो कनेक्शन आपको दो कनेक्शन जो पॉजिटिव चार्ज है पॉजिटिव पर दोनों कनेक्शन देने वाला हूँ। देख सकते हैं आप ये एक दोनों स्विच का दो टर्मिनल से, ठीक है। और मिडिल से मैं बीच वाली लेग से आपको सीधे डायरेक्ट बैटरी के कनेक्शन में करने वाला हूँ। ये मेरा नेगेटिव है, यहाँ पर मैं बैटरी का कनेक्शन करने वाला हूँ, ठीक है। ये मेरा बैटरी का भी कनेक्शन होगा, यहाँ पर मेरा आउटपुट भी होगा। और ये मैं यहाँ आउट जो लिखा हुआ है यहाँ से आउट नहीं ले रहा हूँ, तो आप यहाँ आउट से भी ले सकते हैं, ठीक है। तो मैं फ़िलहाल यहीं से ले रहा हूँ। और यहाँ पर मैं सोलर का कनेक्शन दूंगा और चार्जिंग सॉकेट जो है वहाँ का यहीं से कनेक्शन करने वाला हूँ। और यहाँ पर मेरा बैटरी का कनेक्शन हो चुका है। आप पॉजिटिव नेगेटिव को ध्यान रखते हुए कनेक्शन कीजिएगा। देख सकते हैं मेरा रेडी हो चुका है कनेक्शन, ये मेरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पर सोलर का कनेक्शन और किट का कनेक्शन, सोलर और आउटपुट देने वाला हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं कंप्लीट कनेक्शन कर चुका हूँ। बस एक लेग जो स्विच से है ये मेरा टू वे स्विच की ओर जाएगा और दूसरा लेग मेरा सोलर का है, सोलर का है कनेक्शन नहीं किया हुआ है। और यहाँ पर मैं नेगेटिव कनेक्शन जो आप देख सकते हैं नीचे नीचे की तरफ, यहाँ पर मैं सोलर का कनेक्शन दूंगा। ये मेरा नेगेटिव है, ठीक है। तो यहाँ ये नेगेटिव का कनेक्शन यहाँ से मैं एक जो लेग है आप देख सकते हैं यहाँ पर फर्स्ट एक लेग मेरा स्विच में गया हुआ है और दूसरा लेग मेरा नेगेटिव है। और ये स्विच से होते हुए मेरा वहाँ से पर लगेगा टू वे स्विच के मिडिल लेग में।
देख सकते हैं मेरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अगर आपको सर्किट डायग्राम समझ में नहीं आ रहा तो आप कमेंट कीजिएगा, वहाँ से आपको बता देंगे, ठीक है। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो इसके बाद मैं एक ऊपर में ढक्कन, यहाँ पर मैं मैंने नट सब कस दिया है। उसके बाद यहाँ पर मैं सोलर का कनेक्शन करने वाला हूँ। पॉजिटिव नेगेटिव को ध्यान में रखते हुए कनेक्शन कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सोलर का कनेक्शन हो चुका है और इसके बाद यहाँ पर टेप से चिपका देंगे। इसके बाद आपको दिखाते हैं चार्ज कैसे करना है, ठीक है। इससे पहले आपको जला के दिखाते हैं। मेरा भी बैटरी चार्ज है, देख सकते हैं। वहाँ से जो ब्लैक वाली छोटी वाली स्विच है वहाँ से मेरा ऑन होगा। उसके बाद ये वाली स्विच मेरा नाइट बल्ब और नाइट lamp और उसके बाद मैन को मैन एलईडी को जलने देगा। तो इसके बाद मैं आपको चार्ज करके दिखाता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं मेरा एलईडी चार्ज, मेरा बैटरी चार्ज हो रहा है। उसके बाद आपको ये सोलर से कैसे चार्ज हो उसे आपको धूप में ले जाके आपको वहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो ये चलिए छत पर हम चलते हैं, उसके बाद धूप में से आपको चार्ज करके दिखाते हैं। आप देख सकते हैं जो रेड रेड जल रही है, आप देख सकते हैं ये धूप में लाए नहीं है, फिर भी आपको दिख देख सकते हैं यहाँ पर चार्ज हो रहा है मेरा। चलिए इसके बाद आपको अंधेरे में जला के दिखाते हैं इसकी कितनी अच्छी रोशनी है। तो चलिए अब नाइट lamp को आपको दिखाते हैं जला के। आप देख सकते हैं बहुत ही तगड़ा रोशनी है। आप देख सकते हैं मैन लाइट का पूरा घर को एकदम रोशनी से भर देगा, पूरा घर को एकदम चकाचक रोशनी से भर देगा, ठीक है। बहुत ही अच्छी लाइट ब्राइटनेस है, देख सकते हैं। तो फ्रेंड अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।